हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋतब्रत। फ्रेम में आप कार देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा फेमस कार है आजकल, ये जो है काफ़ी देख रहे हैं हम लोग। रेनो की तरफ से Kwid का RXT model है, 800 सीसी वाला जो इंजन के साथ आता है ना वो वाला ये रहने वाला है। डिटेल में बात करेंगे, On Road Price कितना आता है वो बताऊंगा, क्या ऑफर वॉफर कुछ है कि नहीं, अगर मिलेगा तो वो भी बताऊंगा, और साथ ही साथ अंदर स्पेस कैसा है, जो क्वालिटी देता है, क्या क्या देता है, वो सारा चीज़ यहाँ पे देखने वाले हैं। इस प्राइस में आज आपको ये लेना चाहिए या फिर स्किप कर देना चाहिए, वो यहाँ पे चेक करेंगे। मैंने यहाँ पे स्पेशल thanks कहना चाहूँगा रेनो शोरूम Bongaigaon को ये वीडियो में शूट करने देने के लिए। इनका जो भी कंटेक्ट डिटेल्स है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इन्हें कॉल करके एक नया रेनो कार या फिर टेस्ट ड्राइव या फिर ऑफर On Road Price वो ले सकते हो। बाकी जो On Road Price रहेगा ना इस कार का, इस वेरिएंट का बेसिकली Kwid का, वो मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप चेक कर सकते हो। सबसे पहले की यहाँ पे मैं एक बार शो कर देता हूँ, तो आप देख लो नॉर्मल से आपको जो है की मिलता है, दो ही जो है सेम की मिलता है, बस एक रिमोट के साथ आता है, मतलब लॉक अनलॉक इससे जो आप कर सकते हो, बाकी कोई भी ऐसे Features नहीं है। ठीक है, इस प्राइस पॉइंट में यही नॉर्मली देता है, बट की ना अच्छा लगता है देखने में। अच्छा, फ्रंट प्रोफाइल की सबसे पहले बात करें तो ना एक चीज़ तो कहूँगा फर्स्ट इंप्रेशन में, जो लाइट्स है वो वाला यूनिट इसमें काफ़ी खूबसूरत सा आपको जो है मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे अगर आप ऊपर वाला यूनिट देखो तो यही वाला आजकल स्टाइल चलता है, ऊपर डीआरएल और इंडिकेटर जो है कंपनी देता है और इसको देखने में बड़ा सही लगता है। नीचे अगर आप देखें तो हेडलाइट मेन यूनिट जो है देखने में मिल जाता है, नॉर्मल हेलोजन के साथ मिलता है, कोई भी प्रोजेक्टर फिर एलईडी देखने में नहीं मिलता है। थ्रो की बात करें ना तो मुझे जो है ठीक ठाक लगा, आप जो है अपग्रेड करा लेना, और फॉग लाइट जो है आपका हाउसिंग मिलता है, आप लगवा सकते हो शोरूम की तरफ से जब भी आप मतलब लेते हो, और अवेलेबल भी है, सही है, आप लगवा लेना। और ग्रिल अगर बात करें तो ग्रिल काफ़ी खूबसूरत लगता है। आ, देखो ज़्यादा कुछ तो है नहीं, बट ना जो डिज़ाइन है, कर्व डिज़ाइन है ना, तो उसके लिए मस्त लगता है। रेनो का जो लोगो है वो इस डिज़ाइन के साथ काफ़ी सही जा भी रहा है, तो वो भी एक प्लस पॉइंट हो जाता है। बा, बाकी अगर बम्पर देखें तो नॉर्मल ब्लैक से आपको जो बम्पर मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो सेगमेंट का सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस 184, मतलब 185 mm आप पकड़ लो ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि सही है। ओवरऑल अगर फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो फ्रंट से और या फिर अगर आप मतलब साइड प्रोफाइल से भी देखते हो ना, देख रहे हो आप, तो अच्छा सा एक लुक तो भाई आता है, मतलब जब भी आता है ना दूर से तो एक बार के लिए आपको सही तो यार लगता है, सच में ये चीज़ बता रहा हूँ। अच्छा, अब अगर साइड प्रोफाइल में आ जाए तो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो यार अच्छा सा एक ओवरऑल मतलब बैलेंस सा लुक निकल के आता है, मतलब बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा डिज़ाइन एलिमेंट नहीं मिलता है। ये देख रहे हो ऑल बॉडी क्लैडिंग, इसके वजह से ना बड़ा बड़ा सा ऐसे मस्त लगता है ना कार, थोड़ा सा एसयूवी लगता है। अच्छा, ये जो इंडिकेटर वाला सिस्टम है ना, मुझे ये बिल्कुल भी सही नहीं लगता है, मतलब ऐसा लगता है कि बेस मॉडल है, बट ये बेस मॉडल है नहीं वैसे, आ, कहीं ना कहीं ये टॉप मॉडल ही मैं कहूँगा, तो ओआरवीएम में होना चाहिए। बाकी व्हील्स की बात करें तो नॉर्मल स्टील व्हील के साथ आता है, अपोलो के टायर आप देख सकते हो, आपको जो one sixty five seventy R fourteen tyres मिलता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप देखो ना तो तीन स्क्रू के साथ आता है, तो ये मुझे सही नहीं लगा। बाकी फ्रंट में आपको डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक देखने में मिलता है।
A B S C B D obviously आपको देखने में मिल जाता है। ओ आर वी एम्स की बात करें तो नॉर्मल ब्लैक प्लास्टिक वाला जो होता है वो मिलता है और इनको जो है आपको हाथ से एडजस्ट करना पड़ेगा। अंदर भी वो जो स्टिक वाला सिस्टम है ना उससे आपको जो एडजस्ट यहाँ पे करना होता है। आ, तो ठीक है, उन सारे चीज़ों में ज़्यादा कंप्लेन मैं करूँगा नहीं, बट हाँ फिर से कहूँगा साइड प्रोफाइल में जो डोर हैंडल्स है और मतलब आउटर साइड डोर हैंडल्स, वो यार बॉडी कलर होना चाहिए था, ये नॉर्मल प्लास्टिक वाला, मतलब ऐसा लगता है कि बेस मॉडल वाला ये कार है, तो ये भी सही नहीं लगा। बाकी हाँ यहाँ पे आपको साइड में जो है आ, जो वेरिएंट है आर एक्स टी उसका जो बैजिंग है वो देखने में यहाँ पे मिल जाता है। बाकी रूफ देखो तो थोड़ा सा डिज़ाइन वाला ऐसे मिलता है, तो ये सही है, मतलब रूफ में डिज़ाइन से क्या ही करूँगा, दिखता थोड़ी है, बट ठीक है। अब रेयर प्रोफाइल की बात करें तो ये वाला प्रोफाइल काफ़ी लोगों को ऐसे अच्छा लगता है, बट मोस्टली मैं कहूँ ना मेरी तरफ से ठीक ठाक सा मुझे लगता है। फ्रंट प्रोफाइल मुझे जो है काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। ब्रेक लाइट आपको जो है यहाँ पे हाई स्टॉप ब्रेक लाइट जो है वो देखने में मिल जाता है, लेकिन जो है कोई भी डिफॉगर नहीं है। ये जो है कहीं ना कहीं मैं टॉप मॉडल कहूँगा इसको, बट स्टिल ठीक है। और रेयर कैमरा यहाँ पे आपको देखने में मिल जाता है, लोगों के साथ अच्छे से इंटीग्रेट <laughs> करके दिया है। बाकी क्विड का सेंटर में बैजिंग है, फिर से कहूँगा वही वाला डिज़ाइन आजकल चल रहा है, मतलब सब लोग यही फॉलो कर रहा है। बाकी रेनो का छोटा सा लोगो यहाँ पे, मतलब जो ब्रांडिंग है बेसिकली वो देखने में मिलता है। बाकी हाँ बम्पर यहाँ पे चेक करें तो ब्लैक कलर का आपको जो है बम्पर मिलता है रेयर में, और रेयर पार्किंग सेंसर जो है देखने में मिल जाता है। लेकिन तीन मतलब रेयर पार्किंग सेंसर ना मेरे हिसाब से चार देना चाहिए, ये थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग हो जाता है मतलब रिवर्स जब करते हो। बाकी हाँ टेल लाइट की बात करें तो यूनिट ना थोड़ा सा छोटा है, ये थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था, मतलब हेडलाइट इतना बड़ा है बट टेल लाइट काफ़ी छोटा है। बट एक चीज़ कहूँगा जो एलईडी वाला ये है ना, मतलब ये देख रहे हो, हाँ ये वाला अच्छा लगता है देखने में, बट मैं कहूँगा रेनो को डिज़ाइन में रेयर प्रोफाइल में थोड़ा सा इनको ध्यान देना चाहिए। बाकी साइड से और फ्रंट से काफ़ी, मतलब सच में कहूँगा इस सेगमेंट का सबसे ज़्यादा खूबसूरत कार इसे मैं कह सकता हूँ, इस रेंज की बात करें आप या फिर तो। अच्छा बूट एक बार यहाँ पे और चेक कर लेते हैं, और बूट भी आपको जो है की से ही यहाँ पे खोलना होता है, वो ठीक है। बाकी यहाँ पे बूट अगर देखो तो आप एक बार गेस करके बताओ कि कैसा क्या बूट है। बाकी बूट ठीक है वैसे, यहाँ पे ना दो मीडियम साइज का लगेज यहाँ पे आ जाएगा। मैं आपको अगर बताऊँ यहाँ पे ना तो आपको जो है 279 मतलब 280 लीटर का बूट मिलता है। नीचे आपको स्टेपनी जो है जो स्टील व्हील के साथ है वो यहाँ पे देखने में मिल जाता है। बूट ठीक है, आप इसको ख़राब बूट नहीं कह सकते। दो मीडियम साइज़ का बैग रख के उसके ऊपर ऊपर आप चीज़ें रख सकते हो, तो बूट भी सही है मेरे हिसाब से, कोई ख़ास दिक्कत आपको नहीं कराएगा, खास करके सेगमेंट के हिसाब से बात करें तो। आ, अब जो है एक बार चेक करते हैं अंदर कैसा क्या चीज़ें मिलता है। अच्छा फ्यूल टैंक यहाँ पे बताओ तो 28 लीटर का आपको जो है यहाँ पे फ्यूल टैंक देखने में मिलता है। अच्छा हम लोग जो है की से यहाँ पे अनलॉक करते हैं क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप चेक करो, ये देखो बटन से ये काम होता है, देख रहे हो। जैसे यहाँ पे मैं लॉक कर रहा हूँ और फिर से अनलॉक, तो हाँ आपको जो है ये काम करने हुए <laughs> देखने में मिल जाएगा। आ, ये मतलब ये जो स्टिक वाला सिस्टम है वो वैसे एक सही भी है, बाहर से ही आप चेक करके बोल सकते हो कि लॉक है नहीं है। बाकी कुछ ऐसा सा इंटीरियर है, ऑल ब्लैक ही मैं ऐसे कहूँगा। बाकी बॉडी कलर के हिसाब से सीट कवर का जो कलर है वो यहाँ पे, सीट कवर नहीं मतलब सीट फैब्रिक का कलर मिलता है। और आपको जो है जो ड्राइवर साइड हाइट एडजस्ट है वो यहाँ पे देखने में नहीं मिलता है।
तो कुछ फर्स्ट इंप्रेशन में आपके सामने रहने वाला है, कुछ ऐसा आपको जो है मिलता है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो प्लास्टिक क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक आपको जो है देखने में मिलेगा। आ, थोड़ा सा यहाँ पे और अच्छा प्लास्टिक हो सकता था मेरे हिसाब से इस रेंज की यहाँ पे बात करें तो फिर। बाकी यहाँ नॉर्मल वही वाला लॉक सिस्टम आपको जो है देखने में मिलता है जो पहले से मतलब चल रहा है ऑल्टो वोल्टो में जो मिलता है। बाकी यहाँ ओ को आपको कुछ ऐसे ही एडजस्ट करना पड़ेगा, ये सही है, इसमें कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता है। अच्छा एक चीज़ सही लगता है, जब भी आप कार को अनलॉक करते हो ना तो जो स्पीडोमीटर है वो ऑन हो जाता है। बाकी एनिमेशन यहाँ पे अगर आप चेक करें तो आप चेक करो, कुछ ऐसा सा एनिमेशन देखने में मिलता है। आ, तो ठीक ठाक है, सिंपल है, ज़्यादा कुछ ऐसे ओवर नहीं है, मतलब किसी को ख़राब लगेगा ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी यहाँ पे एम I D check करें, मुझे ना इसका एम I D मस्त लगता है, फुल्ली आपको जो है डिजिटल वाला मिलता है और यहाँ से ही जो है आप चेंज कर सकते हो। और एसी वेंट्स की बात करें तो आप देख लो यहाँ पे कुछ ऐसा मिलता है। अच्छा I R V M में आपको जो है मैनुअली भी आप एडजस्ट इसको नहीं कर सकते, अब ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगा। अच्छा सनवाइजर्स की बात करें तो को पैसेंजर साइड में और ड्राइवर साइड में कुछ भी आपको नहीं मिलता है। यहाँ पे आप देख लो, टिकट होल्डर भी यहाँ पे आपको जो है देखने में नहीं मिलता है। अच्छा ये लाइट क्वालिटी बहुत यार लो क्वालिटी का लग रहा है, मतलब कॉस्ट कटिंग बढ़ के है भाई इस कार में, ये चीज़ तो बताना पड़ेगा। बाकी ये माइक है, <laughs> काम कितना करता है मुझे नहीं पता, मैंने चेक करके नहीं देखा है। अच्छा स्टीयरिंग की बात करें ना तो यार स्टीयरिंग कार का बहुत सही है, मतलब अगर आप चलाने में ऐसा है ना कि आप चलाते रहते हो तो स्टीयरिंग पकड़ने पकड़ने में तो मतलब मस्त फील आएगा। रेनो का जो लोगो है भाई, ओवरऑल जो डिज़ाइन भी है ना स्टीयरिंग का वो बड़ा सही है, ये चीज़ डेफिनेटली कहूँगा। तो हाँ ये एक बहुत बड़ा सही चीज़ है, बट आपको जो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल देखने में नहीं मिलता है। डैशबोर्ड की बात करें तो आप देख लो यार हार्ड प्लास्टिक है, यहाँ पे कॉस्ट कटिंग बहुत ज़्यादा है और जो डिज़ाइन है ना वो मतलब मज़ा नहीं है सच में बताऊँ तो इस रेंज के हिसाब से आज के दिन बात करें तो। और क्विड का आपको जो बैजिंग है वो यहाँ पे देखने मिलता है, ये आपको डस्टर में भी मिलता था। बाकी हाँ ग्लो बॉक्स बहुत बड़ा है भाई, यहाँ पे देख लो, मतलब यहाँ पे आप लिटरली कपड़ा रख के भी लेके जा सकते हो, इतना बड़ा है यहाँ पे। आ, मेरे हिसाब से ये जो है कहीं ना कहीं ना हंड्रेड लीटर के, हंड्रेड नहीं सॉरी क्या बोल रहा हूँ, फिफ्टी लीटर के आसपास होना चाहिए जो ग्लो बॉक्स है, एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता। यहाँ पे मस्त लगता है ना पियानो ब्लैक फिनिश सेंटर में, काफ़ी सही सा एक लुक देता है। बाकी हाँ अब म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो सबसे पहले तो इसके अंदर आपको जो है दो ही स्पीकर देखने में मिलता है, बाकी पीछे आप लगवा सकते हो। टच रिस्पॉन्स बिल्कुल भी अच्छा नहीं है भाई, सच में बता रहा हूँ। यहाँ पे आप खुद देख लो, और ना डिले करता है रिस्पॉन्स में और थोड़ा सा आपको ज़ोर से प्रेस करना पड़ेगा। वैसे तो ये टाइम के साथ आप एडजस्ट कर लोगे, बट यार मज़ा नहीं आया सच में बता रहा हूँ। बाकी यूनिट देखने में सही है, साउंड क्वालिटी ठीक ठाक है, मतलब आपको ख़राब तो आप नहीं कह सकते बट बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कह सकते, पीछे आप अच्छा स्पीकर लगवा लेना। अच्छा पावर विंडो और ये सेंटर वाला कंसोल यहाँ पे अगर चेक करो ना तो यहीं पे आपको कंट्रोल्स मिलता है लॉक अनलॉक का, देखो सेंटर से। बट ये पावर विंडो वाला सिस्टम मुझे यार सही नहीं लगता है यहाँ पे, मतलब ये ड्राइवर साइड में एडजस्ट होना चाहिए था। बाकी हाँ ये फ्रंट में दो पावर विंडो आपको देखने में मिल जाता है। ये मतलब दूसरे कार में भी मैंने बोल चुका है आपको, है ना, कि रेनो में ही नहीं सिर्फ मारुति में भी ऐसा ही, पता नहीं ये चीज़ क्यों देता है।
एसी की बात करें तो इसका एसी काफ़ी इफेक्टिव है, बहुत जल्दी कूल कर देता है 800 सीसी होने के बाद भी। बट जो नॉब क्वालिटी है वो भाई मतलब बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। मतलब पहले हम लोग जब गाड़ी वाड़ी चलाते थे ना, छोटा वाला गाड़ी, वहाँ पे कुछ बटन अगर होता था तो सेम क्वालिटी का मुझे लगा यहाँ पे। <laughs> अब समझ रहे हो ना। बाकी ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट देखने में मिल जाता है, यूएसबी ऑक्स वो ही नॉर्मल वाला चीज़ें मिलता है। यहाँ पे आप अपना चीज़ें और यहाँ पे डेडिकेटली फ़ोन रख सकते हो भाई। ये वाला सिस्टम मुझे बहुत सही लगा, सच में बता रहा हूँ, पहले भी बता चुका हूँ। अच्छा हाँ, रेनो बहुत सही से आपको जो है गियर नॉब प्रोवाइड करता है, मतलब स्टीयरिंग और गियर नॉब बहुत सही है। एक बार यहाँ पे ना जो रेयर कैमरा है वो देखते हैं कैसा क्या क्वालिटी है, क्योंकि मैंने नहीं देखा है पहले। भाई मज़ा नहीं आया <laughs> क्या भाई देने के लिए दिया है यहाँ पे। अब कुछ चेक करो, तीन का टाइम है अभी ना, कितना तीन साढ़े तीन बज रहा होगा दोपहर का, तो आप चेक कर लो <laughs> क्वालिटी मज़ा नहीं आया भाई। मतलब इन सारी चीज़ों में भाई रेनो को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। अगर कुछ दे देना कंपनी मेरे हिसाब से सही दो या तो नहीं दो, मतलब मैं सच में बता रहा हूँ। बाकी तो यार यहाँ पे होना चाहिए था भाई पावर विंडो और सेंट्रल लॉकिंग वाला सिस्टम, थोड़ा सा मज़ा नहीं आता, पता नहीं ये कैसा कॉस्ट कटिंग है। बाकी सेंटर में यहाँ पे चेक करो तो आर्मरेस्ट देखने में नहीं मिलता है। आ, तो यहाँ पे आप ना एक आर्मरेस्ट लगा लेना, क्योंकि लॉन्ग ट्रिप में जाओगे ना तो मज़ा आएगा। अच्छा सीट्स की बात करूँगा डेफिनेटली भाई, मैं काफ़ी टाइम से बैठा हुआ हूँ, मज़ा आ गया, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स है और ऊपर से जो फैब्रिक क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छा है। अच्छा सीट्स की एक चीज़ बताऊंगा, जो कलर कॉम्बिनेशन है वो भी काफ़ी सही लगा मुझे, बाहर जो बॉडी कलर है वैसा ही मिलता है और साइड ग्रिप भी काफ़ी अच्छा है, मतलब मैं इस प्राइस के हिसाब से डेफिनेटली बात करूँ तो। बाकी हाँ काफ़ी कंफर्टेबल लगा, लॉन्ग जर्नी में काफ़ी मज़ा आएगा अगर आप इस रेंज में रह के बात करें तो। मैंने ना इसको लॉन्ग जर्नी में कभी चला के नहीं रखा है, बट कोई अगर चाहते हैं ऐसा कि लॉन्ग जर्नी वाला रिव्यू चाहिए तो रेनो से कोई देख रहा है तो आप मुझे ऑफर कर सकते हो एक ट्रिप के लिए <laughs> मज़ा आएगा। अच्छा फ्रंट दोनों सीट ना मेरे हाइट के अकॉर्डिंग है, मेरा हाइट फाइव फीट एट इंचेस है, तो पीछे स्पेस चेक करेंगे, मेन तो यही पे समझ में आ जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको जो मैनुअली वाला सिस्टम मिलता है तो आप एक आफ्टर मार्केट पावर विंडो लगवा लेना, मज़ा आ जाएगा। तो इन एंड आउट तो भाई आसान है, सच में बता रहा हूँ। बाकी कुछ ऐसा व्यू है भाई, काफ़ी एयरी लग रहा है कैबिन, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट रहेगा इस कार का। अच्छा बैठने में बड़ा सही लग रहा है मुझे जो सीट्स है बेसिकली। बाकी आप स्पेस चेक करो, मेरा हाइट फाइव फीट एट इंचेस है, तो फ्रंट सीट भी मेरे हाइट के अकॉर्डिंग और पीछे भी इतना स्पेस है तो सही है। बट यहाँ पे ना मुझे लेग रूम जो है वो तो सही है, हेड रूम भी आप चेक करो, हेड रूम भी सही है, घुटन नहीं फील हो रहा है। बट नीचे अगर आप देखो ना पैर में, तो यहाँ पे ना टच हो गया बिल्कुल, तो ये थोड़ा सा जो है पीछे करके बैठना पड़ेगा, नहीं तो ना थोड़ा सा आपको पैर में दर्द हो सकता है, अनकंफर्टेबल बेसिकली। बाकी सेंटर में छोटा सा हम्प है, ये बड़ा दिक्कत नहीं क्रिएट करेगा। बाकी सीट्स की बात करें तो फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलता है, उनका हाइट ना थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, फिक्स्ड है वो ठीक है इस रेंज में, बट यार हाइट कम दे देना ये मुझे सही नहीं लगता है। तो हाँ मतलब ये सब चीज़ें आजकल अपग्रेड होना चाहिए। बाकी सीट्स पीछे भी आपको जो है कोई भी सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट नहीं मिलता है, मतलब सिंगल सीट है, आ, तो ज़्यादा बैग है तो मतलब सीट में ही आपको रखना पड़ेगा बेसिकली पीछे। अच्छा यहाँ पे अगर आप पूछो ना कि तीन अडल्ट बैठ सकते हैं कि नहीं, तो हाँ बैठ जाएंगे, कोई खास दिक्कत नहीं होगा। बट हाँ चार डेफिनेटली यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो सकता पीछे की सीट की बात करें तो। अब यहाँ पे अगर बात करें इंजन के बारे में ना, तो इसके अंदर आपको जैसे 800 सीसी का एक मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही इंजन मिलता है, और अगर आपको एमटी चाहिए तो उसके लिए आपको जो है हज़ार सीसी वाले के साथ जाना पड़ेगा। ये जो 800 सीसी वाला इंजन है ना, ये थ्री सिलेंडर इंजन है, 53 bhp और 72 Nm का टॉर्क ये निकलता है। कंपनी जो है 20.71 kmpl का माइलेज क्लेम करता है। अब देखो ये इंजन बहुत सही रहेगा अगर आप शहर में चलाने के लिए लेते हो या फिर आसपास थोड़ा बहुत चलाना है तो बहुत सही है। बट अगर आप हाईवे में ही मेन रन करते हो या फिर लॉन्ग जर्नी लॉन्ग ट्रिप करते रहते हो, मतलब महीने में 200-300 किलोमीटर आप हाईवे में चलाते हो, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप जो है हज़ार सीसी वाले के साथ चले जाओ, वो ज़्यादा सही रहेगा। बाकी यार ओवरऑल कंफर्टेबल कार डेफिनेटली है। सेफ्टी की बात करें, दो एयरबैग ABS EBD आपको जो है देखने में मिल जाता है। फ्रंट में आपको डिस्क है, पीछे आपको नॉर्मल ब्रेक देखने में मिल जाता है। तो ओवरऑल एक अच्छा चॉइस है। अच्छा On Road Price जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, तो आप वहाँ से एक बार चेक कर लेना। बाकी हाँ थैंक यू सो मच, मिलते हैं बहुत जल्द एक और नए वीडियो के साथ। जय हो।